Hey guys, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका JAZZY 4 TECH की इस नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं LG Wing का एक फुल रिव्यू। इसको मेरे को ऑलमोस्ट सात दिन से ज़्यादा हो गई यूज़ करते हुए और काफ़ी सारे लोगों के डाउट्स थे कुछ ना कुछ कि क्या इसमें कैसा चल रहा है, गेमिंग कैसी चल रही है, परफॉर्मेंस कैसी है और डे टू डे लाइफ में कैसा चल रहा है फ़ोन। तो सारे डाउट्स आपके इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे होपफुली। लाइक कर देना इस वीडियो अगर अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी आप कर लीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके डिज़ाइन और Build Quality की। तो यहाँ पे सबसे अच्छी चीज़ लगी मुझे इसका डिज़ाइन और Build Quality. वेट हालांकि थोड़ा हैवियर साइड में काफ़ी ज़्यादा आपको लगेगा हाथ में लेते हुए, क्योंकि आपको दोनों हाथों से होल्ड करके इसको यूज़ कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पे दोस्तों डिज़ाइन की बात करूँ तो यहाँ पे एकदम क्लीन सिंपल प्रीमियम सी लुक मिलेगी आपको। बैक साइड में ग्लास बैक है और पूरा ग्लॉसी बैक है, लेकिन वहाँ पे फिंगरप्रिंट्स बहुत ज़्यादा पड़ जाते हैं, तो वो चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी। फिंगरप्रिंट मैग्नेट बहुत ज़्यादा है ये, तो इस पर तो उन्हें कुछ अलग सी टेक्सचर या मैं कुछ अलग देते तो वो ज़्यादा बेटर रहता है। लेकिन उसको प्रोटेक्ट करने के लिए आपको एक केस भी दे दिया इन्होंने। ये केस लगा के रखता हूँ मैं जिससे कि उस पर कुछ भी दिक्कत नहीं आती। और इस केस की एक ख़ास बात भी दोस्तों ये है कि इसकी साइड्स अगर आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छे से इसने कवर कर रखा है। मतलब दूसरे जो कवर्स हम लेते हैं थर्ड पार्टी, तो वहाँ पर कुछ ना कुछ स्पेस बच ही जाता है साइड्स में या फिर पोर्ट्स के थ्रू, लेकिन यहाँ पे एकदम प्रीमियम जेन्युइन कटआउट दिया हुआ है जिससे कि डस्ट वगैरह भी अंदर नहीं जाएगी। और यहाँ पे दोस्तों मैग्नेट सा केस है, मतलब चिपक जाता है अच्छे से, इसको आप आराम से ऐसे निकाल नहीं सकते दूसरे केस की तरह, तो वो यहाँ पे सीन नहीं है। यहाँ पे एकदम अच्छे से स्टिक हो जाता है, तो इसकी वजह से काफ़ी एक हैंडी सा फ़ोन भी लगता है और हाथ में ऐसा लगता है काफ़ी सॉलिड सी चीज़ पकड़ी हुई है, काफ़ी बढ़िया एकदम प्रीमियम आप देख सकते हैं। मतलब आपको फील होगा कि आपने काफ़ी एक तगड़ा डिवाइस पकड़ा हुआ है फ़ोन में, मतलब हाथ में, और बहुत ज़्यादा एक प्रीमियम सी लुक भी आपको देने वाला है ये अपने स्विवल डिज़ाइन के साथ में। तो मेरे को डिज़ाइन और Build Quality काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। यहाँ पे बिल्ड भी काफ़ी अच्छे से बना रखा है, हार्डवेयर यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा, यहाँ पे स्विवल डिज़ाइन दिया हुआ है और साथ ही साथ ऊपर पॉपअप कैमरा भी दिया हुआ है। तो दोनों ही चीज़ काफ़ी अच्छे से काम करती है, मेरे को कोई दिक्कत नहीं आई और डे टू डे लाइफ में काफ़ी बढ़िया चल रहा है। तो मेरे को डिज़ाइन और Build Quality से कुछ ज़्यादा दिक्कतें हैं नहीं, और बस जो बैक पे फिंगरप्रिंट ज़्यादा पड़ जाते हैं उसके लिए केस लगा के ही रखता हूँ मैं, और आप भी लगा के ही रखिएगा। केस के साथ भी काफ़ी अच्छा लगता है ये फ़ोन। नेक्स्ट चीज़ आती है अब डिस्प्ले। तो डिस्प्ले यहाँ पे काफ़ी एक इमर्सिव डिस्प्ले लगी मुझे और one of the best display मैं कहना चाहूँगा इसे जितनी मैंने यूज़ करी है अभी तक, क्योंकि यहाँ पे एक तो आपको 6.81 इंचज़ की लंबी सी डिस्प्ले मिल जाती है जो कि काफ़ी ज़्यादा आप देख सकते हैं लंबी है। और यहाँ पे दोस्तों कर्व्ड डिस्प्ले देख दिख जाती है आपको, थोड़ी साइड से, दोनों ही साइड से कर्व्ड आपको देखने को मिलती है, जो कि आपके एक्सपीरियंस को थोड़ा सा और अच्छा करती है, थोड़ा और एनहेंस कर देती है और काफ़ी आपको मज़ा आता है चलाने में। काफ़ी मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, इसका टच रिस्पॉन्स काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और बहुत सही तरीके से चलता है और बहुत ज़्यादा स्मूथ भी है, देख सकते हैं आप। और टच करने में आपको फील होता है कि जैसे कि थ्री डी स्क्रीन चला रहे हैं आप, ऐसा कुछ लगता है। तो काफ़ी एक अच्छी डिस्प्ले लगाई हुई है यहाँ पे। हालांकि सिक्सटी हर्ट्ज़ का पैनल है लेकिन काफ़ी बढ़िया पैनल है। बात करें अगर सेकेंडरी डिस्प्ले की तो वो भी एक एमोलेड पैनल है और वो भी काफ़ी स्मूथ है, काफ़ी अच्छे से चलता है, उसमें भी कोई मेरे को दिक्कत नहीं लगी। तो ये आप डेफिनेटली से आपको भी पसंद आएगी अगर आप LG Wing बाय कर चुके हैं या फिर करने वाले हैं।
बहुत सही डिस्प्ले दी गई है इस वाले फ़ोन में। तो डिस्प्ले तो है, लेकिन इसके साथ में जैसे कि जो बॉक्स में स्क्रीन प्रोटेक्टर्स आए थे वो तो मैंने शुरू में निकालते ख़राब कर दिए दोस्तों, क्योंकि मुझे वैसे अच्छे नहीं लगते हैं वो स्क्रीन प्रोटेक्टर्स जो पन्नी वाले होते हैं, इसलिए मैंने इसका एक ये कर्व्ड Tempered Glass मंगवा लिया। जी हाँ दोस्तों, ये जो आप ऊपर देख रहे हैं ये टेम्पर्ड लगा हुआ है, एकदम स्मूथ टच वाला टेम्पर्ड है ये। और साइड्स अगर आप देखेंगे इसकी तो कर्व्ड दी गई है वो भी, और बहुत ज़्यादा अच्छे से इसने अटैच कर दिया है, पूरी स्क्रीन को कवर कर लिया है। और यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा बेजल्स नहीं है इस वाले Tempered Glass में, जो ताकि आपका जो स्क्रीन कवरेज एरिया है वो कवर ना कर पाए। तो मैंने देख रख के काफ़ी अच्छे से यूज़ करा और बहुत अच्छे से आसानी से स्टिक हो गया ये, दो मिनट भी नहीं लगे इसको लगाने में। काफ़ी अच्छी इसकी मैं कहना चाहूँगा क्वालिटी है। तो अगर आपको ये वाला Tempered Glass लेना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अगर आपको भी टेम्पर्ड यूज़ करने की आदत है मेरी तरह, कर्व्ड वाला है ये, तो ये आप डेफिनेटली से अपनी फ्रंट स्क्रीन के लिए LG Wing के मंगवा सकते हैं। तो बात कर लेते हैं बैटरी की। तो बैटरी यहाँ पे दोस्तों चार हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है दोनों ही स्क्रीन्स को पावर करने के लिए, जो कि मुझे लगा कम है। और हाँ वो है भी कम, क्योंकि यहाँ पे अगर आप यूज़ करते हैं रेगुलर इसे पूरे दिन में तो आपको डेफिनेटली इसे दोबारा चार्ज करना पड़ जाता है। अगर आप इसको रेगुलरली यूज़ करते रहेंगे पूरे टाइम तो यहाँ पे छः से सात घंटे में आपकी जो बैटरी है वो डेड हो जाएगी सौ परसेंट से। और गेमिंग करते हुए तो थोड़ा सा और जल्दी हो सकती है। तो डेफिनेटली से आपको दो बार दिन में चार्ज करनी पड़ जाएगी बैटरी अगर आप ये फ़ोन ले रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे चार हज़ार एम एच की बैटरी और चार्जर भी साथ में नहीं मिला। तो अगर आपने नया चार्जर खरीद लिया इसका ओरिजिनल वाला तो उससे थोड़ा सा फास्ट चार्ज होगा, लेकिन नॉर्मल वाले से ही चार्ज कर रहा हूँ मैं फ़िलहाल <laughs> अपने सैमसंग वाले से। तो यहाँ पे टाइम वही लगता है जितना टेन वोट के चार्जर में लग जाता है। तो वैसे मैं कहूँ तो दोस्तों शिकायत मेरी है भी या फिर नहीं भी बैटरी से रिलेटेड, क्योंकि यहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें तो मैंने बैटरी को इतना एडवांटेज नहीं दिया इस वाले फ़ोन में, मतलब इतना ज़्यादा मैंने माना नहीं, छोड़ो बैटरी जैसी भी है, क्योंकि सेकेंडरी फ़ोन है मेरा, प्राइमरी फ़ोन तो सैमसंग एम फिफ्टी वन ही चला रहा हूँ अभी मैं। सो Sound quality दोस्तों काफ़ी सारे लोगों को डाउट भी था, लेकिन मैंने बता दिया था एफ ए क्यू वीडियो में। लेकिन मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा Sound Quality के साथ में, तो गेमिंग करते हुए काफ़ी ज़्यादा एक अच्छी आपको Sound Quality मिल जाती है असल फ़ोन में। और अगर आप म्यूज़िक वगैरह सुनते हैं, वीडियोस वगैरह देखते हैं ज़्यादा, तो बहुत अच्छी Sound Quality आपको देखने को मिल जाती है। इसका स्पीकर जो दोस्तों सिंगल स्पीकर है, इसका नीचे ही साइड आप देख सकते हैं, तो ये सिंगल स्पीकर है, लेकिन यहाँ पे आपको स्टीरियो इफेक्ट मिल जाता है डेफिनेटली से, और बहुत ज़्यादा लाउड इसकी मैं कहना चाहूँगा सिंगल स्पीकर के हिसाब से आवाज़ है, और जो बेस वगैरह है वो भी काफ़ी अच्छे से हैंडल करता है ये। तो यहाँ पे स्पीकर से मेरे को कोई शिकायत नहीं है, और बल्कि मेरे को बहुत पसंद आ रहा है इसका स्पीकर। और गेमिंग करते हुए दोस्तों आपको ऊपर की साइड, जैसे कि अगर आप एसफॉल्ट नाइन खेलते हैं तो यहाँ पे आ, आप ऊपर की साइड स्पीकर से तो वहाँ से आवाज़ आएगी। यहाँ पे स्टीरियो स्पीकर है, लेकिन वहाँ पे सराउंड साउंड आपको नहीं लगेगी क्योंकि यहाँ पे डुअल स्पीकर्स नहीं है। तो लेकिन स्पीकर की क्वालिटी ओवरऑल मैं कहना चाहूँगा काफ़ी अच्छी लगी मुझे। Network और कॉलिंग कनेक्टिविटी ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है किसी भी स्मार्टफोन में, और ये खास करके फाइव जी फ़ोन है, स्नैपड्रैगन सेवन सिक्सटी फाइव जी के साथ आता है, और वहाँ पे सिक्स बैंड्स का सपोर्ट है इसमें, जो 5G के हैं, जब भी आएगा आप मतलब यूज़ कर पाएंगे इस वाले फ़ोन में आसानी से। लेकिन 4G जो अभी चला रहे हैं हम सिम्स कैसी चल रही है, तो नेटवर्क में मेरे को कोई दिक्कत नहीं लगी है दोस्तों। कॉलिंग भी अच्छे से हो रही है, डाउनलोड्स और अपलोड्स भी काफ़ी सही स्पीड आ रही है। मतलब ज़्यादा सुपर फास्ट भी नहीं कहूँगा, ज़्यादा कम भी नहीं कहूँगा, बहुत सही स्पीड आपको मिल रही है इस वाले फ़ोन में। और कॉलिंग के वक्त कोई भी दिक्कत नहीं आती है। इसका जो ऊपर रिसीवर दिया गया है वो भी बहुत सही क्वालिटी का है, तो वहाँ पर भी आपको कोई दिक्कत ऐसी नहीं लगेगी। अब दोस्तों गेमिंग की बात करें तो गेमिंग का मैंने इसका अलग से रिव्यू ला दिया था, आपने देख लिया होगा, नहीं देखा तो आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। गेमिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है, स्मूथ गेमिंग होती है इसमें और काफ़ी अलग अलग डिफरेंट गेम्स खेल सकते हैं आप में। लेकिन यहाँ पे आपको एक जो गेमिंग करते हुए दोनों स्क्रीन्स का यूज़ मिलता है वो कुछ ही सिलेक्टेड गेम्स है जिसमें आपको दोनों स्क्रीन्स यूज़ होती है, जैसे कि एसफाल्ट नाइन में तो होती है। साथ ही साथ दूसरी गेम्स की बात करूं अगर, तो यहाँ पे आप दूसरी गेम्स की तरह नीचे वाली जो स्क्रीन है यहाँ पे सबवे सर्फर चला सकते हैं। मैंने इंस्टॉल करके देखा था दोस्तों और काफ़ी अच्छे से चल रही है सबवे सर्फर, लेकिन छोटी सी स्क्रीन लगती है। मैं आपको एक बार दिखाता हूँ, तो इस तरह से कुछ आएगी सबवे सर्फर की स्क्रीन, तो वहाँ पे थोड़ा स्मॉल सा एक्सपीरियंस हो जाता है और काफ़ी एक अच्छा सा एक्सपीरियंस आपको भी लगेगा। तो मेरे को काफ़ी पसंद आ रहा है, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं लगी। गेमिंग बहुत अच्छी चल रही है यहाँ पे, ग्राफिक्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे से हैं और यहाँ पे लैग्स वगैरह आपको देखने को नहीं मिलते हैं। ज़्यादा डिटेल में जानना है तो हमारा गेमिंग रिव्यू जाके देखिएगा इस वाले फ़ोन का हमारे चैनल पे, वहाँ पे आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो नेक्स्ट जो चीज़ आ जाती है वो है यूज़र एक्सपीरियंस। अब मैंने LG का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो पहली बार यूज़ करा है और LG का कोई भी फ़ोन मैंने पहली बार यूज़ किया है बेसिकली। तो यहाँ पे इसमें जो एक्सपीरियंस है दोस्तों काफ़ी मतलब सिंपल सा है, यूआई बहुत सिंपल सा है, इसमें कोई ज़्यादा इसमें छेड़छाड़ नहीं की गई है। और यहाँ पे जो ऐप ड्रॉअर है वो भी काफ़ी मतलब नॉर्मल सी लगेगी आपको और बहुत सही तरीके से आप यूज़ कर पाएंगे इसका भी। और काफ़ी एक मतलब प्रीमियम सा भी दे देता है लुक और मिड रेंज जैसा भी लुक देता है। लेकिन मेरे को वैसे कोई दिक्कत नहीं लगी दोस्तों, कोई भी लैग्स वगैरह मेरे को ऐसे लगे नहीं इस वाले फ़ोन को यूज़ करते हुए यूआई में, और नॉर्मल चलता है सब कुछ और काफ़ी सही से चल जाता है। एटलीस्ट मी यूआई से तो काफ़ी बेटर है ये वाला यूआई जो मैंने यूज़ किया है। तो हाँ, ये वाला यूआई आपको डेफिनेटली से पसंद आएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं करेगा। दोस्तों बात कर लेते हैं स्वाइवल स्क्रीन और पॉपअप कैमरा के एक्सपीरियंस की। तो यहाँ पे स्वाइवल स्क्रीन की बात करूँ तो काफ़ी स्मूथ है दोस्तों, ऐसे खुल जाती है और बहुत ज़्यादा सही है। बस कई बार क्या होता है, जैसे कि आप खोलते हैं एक हैंड से तो यहाँ पे बीच में कई बार आपकी उंगली, मेरा जैसे बड़ा हाथ है ज़्यादा तो बी, बीच में उंगली अड़ जाती है, जिसकी वजह से हटा के थोड़ा सा दोबारा खोलना पड़ता है। लेकिन वो कोई परमानेंट दिक्कत नहीं है, सबके साथ होगी, वो सिर्फ मेरे साथ हो रही है क्योंकि मेरे हाथ ज़्यादा बड़े हैं, किसी के हो वो आप देख लीजिएगा। लेकिन हाँ, ऐसे कुछ इस तरह से खोल सकते हैं आप स्क्रीन और काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा एक्सपीरियंस लगेगा। यूट्यूब चलाते हुए आप अगर इसको स्प्लिट कर देंगे तो नीचे कंट्रोल्स आ जाएंगे आपके, उससे आप यूज़ कर सकते हैं। और देखने में खेलने में काफ़ी एक अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा। और ये स्क्रीन जो है दोस्तों सेकेंड वाली, ये काफ़ी थिन सी आप देख सकते हैं, पतली सी है और एयरप्लेन जैसी, जैसे उड़न तस्करी उड़ रही है <laughs> तो ऐसा लग रहा है। तो लेकिन ये जो है स्क्रीन काफ़ी पतली सी है, पीछे की तरफ ये जो है सॉफ्ट मटेरियल है, जिसकी वजह से आपकी जो नीचे वाली स्क्रीन है इस पर कोई भी स्क्रैचेस ना लगे। तो इस चीज़ का उन्होंने ध्यान रखा है यहाँ पे, जो कि रखना भी चाहिए था और काफ़ी ज़्यादा अच्छी भी बात है। और अगर वहीं पे बात कर लेते हैं पॉपअप कैमरा की दोस्तों, तो पॉपअप कैमरा काफ़ी ज़्यादा एक बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। अगर आप तो दिखाऊं मैं तो ये कुछ इस तरह से अंदर चल जाता है और यहाँ पे सारी चीज़ प्रोटेक्शन दी गई है दोस्तों पॉपअप कैमरा की। जैसे ये एक्सीडेंटली अगर आप गिरा देते हैं तो अपने आप बंद हो जाएगा, ये देख सकते हैं बंद हो गया और सामने नोटिफिकेशन भी आ गई। तो दोनों ही चीज़ बहुत सही तरीके से वर्क कर रही है, मेरे को कोई दिक्कत नहीं लगी। आपका क्या एक्सपीरियंस रहा अगर आपने परचेज़ कर लिया है वो फ़ोन, बताइएगा ज़रूर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं Conclusion की फटाफट से। तो यहाँ पे ये फ़ोन आपको लेना चाहिए तीस हज़ार के अंदर या फिर नहीं, या फिर आपको किसी और फ़ोन की तरफ जाना चाहिए। तो सिंपल सी बात है, ये वाला फ़ोन उन लोगों के लिए बना है जो टेक एंथुसियास्ट है, जिनको नई नई टेक्नोलॉजी यूज़ करना पसंद है और जिनको थोड़ी कलेक्शन अपनी अच्छी रखनी है स्मार्टफोन्स की, तो डेफिनेटली से आपके लिए ये फ़ोन बना है। इसलिए मैंने भी इसीलिए ख़रीदा था, मेरे को कोई ये नहीं था कि काफ़ी बढ़िया स्पेसिफिकेशन है, इस हिसाब से नहीं ख़रीदा मैंने इसे। मैंने इसे इसकी टेक्नोलॉजी के हिसाब से ख़रीदा, जो कि हार्डवेयर इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे हुए हैं। अगर आपको ऐसा फ़ोन चाहिए तो आप डेफिनेटली से आप ले सकते हैं। तीस हज़ार के अंदर काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस भी दे देगा आपको। बस आपको याद रखना है कुछ डाउन पॉइंट्स है, जैसे कि बैटरी कम है, बैटरी ज़्यादा जल्दी थोड़ी सी ड्रेन होती है और बाकी सब चीज़ें आपको थोड़ी बहुत ऊपर नीचे देखने को मिलेगी, लेकिन काफ़ी सही तरीके से चल जाता है। और नीचे की तरफ यहाँ पे एक हेडफोन जैक भी नहीं दिया गया, लेकिन उसका कनेक्टर आपको बॉक्स में मिल जाता है, तो उसके थ्रू आप हेडफोन्स भी यूज़ कर सकते हैं, जिसका एक्सपीरियंस भी नॉर्मल रहा मेरा, ज़्यादा मेरे को कोई दिक्कत उसमें नहीं लगी, नॉर्मल अच्छा चल रहा था सब कुछ। और दोस्तों अगर आप कुछ ऐसे एक्सपीरियंस करना चाहते हैं फ़ोन जिसमें नॉर्मल से फ़ोन हो, गेमिंग ज़्यादा कर पाएँ आप, या फिर बेस्ट कैमराज मिले टॉप ऑफ द क्लास, या फिर और कुछ चीज़ें मिले, तो आप इस वाले फ़ोन को मत लीजिएगा। आपके लिए फिर और अलग ऑप्शंस आ जाते हैं तीस हज़ार के अंदर, जैसे कि Realme X7 Pro है। अब कल ही Mi 11X लॉन्च हुआ है जिसमें Snapdragon 870 वाला प्रोसेसर है, तो वो वाला आप डेफिनेटली से बाय कर सकते हैं। काफ़ी एक बढ़िया Gaming Experience आपको मिलने वाला है उस वाले फ़ोन में। और कैमरास के लिए भी काफ़ी अलग अलग फ़ोन्स आते हैं, जैसे V20 Pro आ जाता है उस वाली रेंज में, जिसमें आपको स्नैपड्रैगन का 765G प्रोसेसर मिल जाता है, यही वाला जो इसमें है। तो इस तरह से अलग अलग रेंज बनी हुई है। अब आपको बता दिया मैंने कि आप अपने हिसाब से सूटेबल जो आपको लगे ऑप्शन वो वाला आप चूज़ करिएगा। और हाँ, इसके बारे में मैंने अपना एक्सपीरियंस आपको बता दिया है कैसा रहा मेरा इन सात दिनों में इस वाले फ़ोन के साथ एक्सपीरियंस, काफ़ी सही था। तो दोस्तों बस यही था इस वीडियो में, मुझे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी हो। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब भी आप कर लीजिएगा, सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ जाए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक जल्दी वीडियो में नहीं। और अगर आपको Mi 11X की वीडियोस चाहिए तो दोस्तों कमेंट करना। अगर हमारे यहाँ पे लॉकडाउन खुल जाता है तो मैं डेफिनेटली से उसे बाय करके आपके लिए रिव्यू करूँगा। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में जल्दी, टिल then bye bye.